मैं आपको एक रियल स्टोरी बताना चाहता हूँ कि मेरे एक फ्रेंड है, उनके एक फ्रेंड का फ़ोन आता है कि साहब वो किसी प्रोजेक्ट के लिए कोई एक फैक्ट्री लगा रहे हैं, उसके लिए उनको guarantors बनना है। मेरे जो फ्रेंड थे उन्होंने बिना सोचे समझे यस कर लिया कि ठीक है यार, आप बिजनेस कर रहे हो तो मैं आपकी गारंटी देने के लिए तैयार हूँ, और वो उसकी गारंटी दे देते हैं। साथियों, साल भर तक तो कुछ नहीं होता है जब तक बैंक की लोन की इंस्टॉलमेंट चली जाती है। प्रॉब्लम कब शुरू हुई? जब उस व्यक्ति ने इंस्टॉलमेंट देना बंद कर दिया। नमस्कार, मैं Vishnu Goyal आपका स्वागत करता हूँ। प्रॉब्लम कब शुरू हुई? जब उस व्यक्ति ने इंस्टॉलमेंट देना बंद कर दिया, यानी वो व्यक्ति डिफॉल्टर हो गया। बैंक ने सबसे पहले उनका अकाउंट सीज कर दिया। अकाउंट सीज करने के बाद में वो व्यक्ति फरार हो गया। उसकी संपत्ति से उन्होंने बैंक ने जो राशि वसूल कर ली, उसके बाद में पचास लाख रुपए उस व्यक्ति पे ड्यू थे। और वो मेरे फ्रेंड को जिन्होंने guarantors दी थी, बैंक उनको लगातार नोटिस भेज रहा है, उनसे वसूल करने की तैयारी कर रहा है। जिस व्यक्ति ने guarantors दी थी उसकी खुद की सिविल खराब हो गई है और वो व्यक्ति अभी किसी भी बैंक से लोन लेने के लिए एलिजिबल नहीं है। जब लोन लेता है, डिफॉल्टर हो जाता है, तो बैंक उससे वसूली की कार्रवाई करता है। लेकिन एक नई चीज़ मैं आपको बताने चाह रहा हूँ कि अभी RBI की रिपोर्ट आई थी 2019 के बाद में दो लाख करोड़ रुपए गारंटर से वसूल करने बाकी है। यानी बैंक, यदि बैंक लोन लेने वाला व्यक्ति डिफॉल्टर हो गया है, उसकी प्रॉपर्टी से भी लोन वसूल नहीं हो पा रहा है, तो बैंक गारंटर से वो राशि वसूल कर रहा है। तो आपके पास कोई व्यक्ति लोन लेने के लिए आता है, आपको गारंटर बनने के लिए रिक्वेस्ट करता है, तो पहले रुकिए, सोचिए, उसके बाद में डिसीजन लीजिए। जो भी व्यक्ति बैंक लोन लेता है, डिफॉल्टर हो जाता है, तो बैंक उनसे लोन की वसूली करता है, ये तो चल ही रहा है। लेकिन बैंक ने अब गारंटर से भी लोन की वसूली शुरू कर दी है। जो भी व्यक्ति आपसे गारंटी के लिए प्रेशर करता है, तो आप देखिए आपका उसका रिलेशन कैसा है, आप उसको मना कर सकते हैं तो आप इमीडिएटली मना कर दीजिए, आप कंसल्ट करके मना कर दीजिए। फिर भी आपको यदि गारंटी देनी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथियों, पहले आप उनका प्रोजेक्ट देखिए कि वो किस व्यक्ति किस काम के लिए लोन ले रहा है, उसके बाद में उसको repayment कैसा करेगा, उसका पास्ट रिकॉर्ड कैसा है, इन सब चीज़ पे कंसिडर करने के बाद में ही आपको गारंटी बनने के लिए यस करना चाहिए। जब भी कोई बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट लोन देती है तो उस व्यक्ति की, जो भी व्यक्ति लोन लेता है उसकी तो पर्सनल गारंटी रहती है, उसकी प्रॉपर्टी को भी मॉर्गेज करते हैं, उसके बाद में भी उनको दो guarantors चाहिए। guarantors की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि यदि जिस व्यक्ति ने लोन लिया है वो डिफॉल्टर हो जाता है और उसकी प्रॉपर्टी से भी पूरी राशि वसूल नहीं हो जाती है, तो फिर guarantors की लाइबिलिटी है कि उसकी संपत्ति से भी वो राशि वसूल की जा सकती है। हम लोग खुश हो जाते हैं कि साहब हमने तो अपनी प्रॉपर्टी के पेपर दिए नहीं, इससे कुछ भी नहीं फर्क पड़ता है। साथियों, जो भी guarantors की लाइबिलिटी है कि यदि बैंक लोन लेने वाला व्यक्ति डिफॉल्टर हो गया है तो guarantors की लाइबिलिटी रहेगी रहेगी। उसने प्रॉपर्टी के पेपर नहीं दिए तो कोई बात नहीं है, बैंक अपने आप उस गारंटर से वो राशि वसूल करेगा।
एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ, जब भी आप किसी व्यक्ति के लिए guarantors बनना चाहते हैं तो अपने घर वालों से पहले आपको डिस्कस करना चाहिए कि साहब मेरे पास ये व्यक्ति आया था, ये अपना रिलेटिव आया था, हम इसकी गारंटी दे या नहीं दे। हो सकता है कि उस व्यक्ति के बारे में आपसे ज़्यादा आपके फैमिली मेम्बर्स को मालूम हो। सेकंड, आपको यदि आवश्यकता लगे तो आप अपने सीए से भी कंसल्ट कर सकते हैं और किसी फाइनेंशियल व्यक्ति से भी कंसल्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको डिसीजन लेना चाहिए कि आपको गारंटी देनी है या नहीं देनी है। कोई व्यक्ति जो Bank Loan ले रहा है वो आपका रिलेटिव हो सकता है, फ्रेंड्स हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो उस व्यक्ति की गारंटी देने से पहले आपको कम से कम 20 बार सोचना चाहिए। हाँ साथियों, आप 20 बार सोचिए, उसके बाद में आप डिसीजन लीजिए कि आपको गारंटी देनी है या नहीं देनी है। एक चीज़ और मैं कहता हूँ साथियों, अब आप सोच रहे होंगे कि सर अब तो हम गारंटी दे चुके हैं, अब हम क्या करें, तो आपको घबराने की बात नहीं है, अभी भी देर नहीं हुई है। यदि आप अपने किसी व्यक्ति को, किसी फ्रेंड को, रिलेटिव को आपने गारंटी दे दी और आपको लगता है कि अब उस व्यक्ति की थोड़ी सी पोजीशन गड़बड़ होने वाली है, वो व्यक्ति लोन पे नहीं करने वाला है, तो आप बैंक को रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, उस व्यक्ति को कह सकता है कि बॉस बहुत हो चुका, अब मैं मुझे माफ़ करिए, आप किसी दूसरे गारंटर को ढूंढ लीजिए। और वो व्यक्ति, आप अपने उसको रिक्वेस्ट कीजिए, बैंक को एप्लीकेशन दीजिए और आप अपना बैंक उनसे दूसरे guarantors को प्रोवाइड करने के लिए कहेगा, उसके बाद में आप फ्री हो जाएंगे। साथियों, आप guarantors बन गए हैं तो भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहे तो अभी भी इस झंझट से मुक्त हो सकते हैं। Guarantors की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्या रूल्स होती है, क्या उसकी लाइबिलिटी होती है, क्या उसकी ड्यूटी, उसके बारे में मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। हो सकता है आपको कुछ और जानकारी की इच्छा हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाके हमें लिख सकते हैं। Thank you.
आप हमारी सेवा के लिए अपॉइंटमेंट लेकर हमसे ऑनलाइन या हमारे ऑफिस में आकर कंसल्टेंसी ले सकते हैं। अपॉइंटमेंट के लिए आप हमें नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसी से संबंधित सभी तरह की जानकारी या अपडेट के लिए आप आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय-समय पर जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद।